नमस्कार दोस्तों, अपन 1857 के रेवोल्यूशन के बारे में डिस्कशन कर रहे थे और अब अपन जहाँ पहुँचे हैं चैप्टर के हाफ वे पे, वहाँ पे आपको दिखाते हैं नेक्स्ट टॉपिक जो हमारा क्या है, सैनिक विद्रोह और जन विद्रोह बन गया, वो देखते हैं। यद्यपि शासक और प्रजा के बीच में संघर्ष का कोई अनोखी बात नहीं थी, ये अक्सर होता रहता है। कभी कभी ये संघर्ष इतने फैल जाते हैं कि राज्य की सत्ता छिन्न भिन्न हो जाती है और बहुत सारे लोग मानने लगे हैं कि उन सबका शत्रु एक है। मतलब बहुत सारे लोग अगर मानने लगे एक है तो फिर सत्ता उखड़ जाती है। इसलिए वे सभी कुछ करना चाहते हैं और इस तरह की स्थिति के हालात करने हाथ में लेने के लिए लोगों को संगठित होना पड़ता है। उन्हें संचार, पहलकदमी और आत्मविश्वास का परिचय भी देना होता है। आगे देखते हैं, सिपाही म्यूटनी। भारत के उत्तरी भागों में अठारह सौ सत्तावन में ऐसी स्थिति पैदा हो गई थी कि फतेह और शासन के 100 साल बाद ईस्ट इंडिया कंपनी का भारी विद्रोह से जूझना पड़ रहा था। 100 साल बाद विद्रोह था ये। मई अठारह सौ सत्तावन के शुरू होने हुई और इस बगावत हुई। इस बगावत ने भारत में कंपनी के अस्तित्व को ही खतरे में डाल दिया था। मेरठ से शुरू हुई शुरू करके सिपाहियों ने कई जगह पर बगावत और समाज के विभिन्न तबकों में असंख्य लोगों विद्रोही तेवरों के साथ उठ खड़े हुए। कुछ लोग मानते हैं कि 19वीं सदी में उपनिवेशवाद के खिलाफ दुनिया भर में एक बहुत सबसे बड़ा सशस्त्र संघर्ष था। देखो ये एक पिक्चर है बहुत ही शानदार, मेरठ की है। मेरठ में लड़ाई करते हुए सिपाही आपको साफ-साफ नजर आएंगे। दिल्ली से मेरठ तक ये जो विद्रोह फैल गया था। नेक्स्ट अपन आगे बढ़ते हैं। इसमें है नेक्स्ट जो आगे है इसमें भी देख लेते हैं। दिल्ली से मेरठ तक 8 अप्रैल अठारह सौ सत्तावन को युवा सिपाही मंगल पांडे, मंगल पांडे की पिक्चर आपको साफ दिख रही है यहाँ पे। मंगल पांडे जी जो हैं, मंगल पांडे को बैरकपुर छावनी में अपने अफसरों पर हमला करने के आरोप में फांसी पर लटका दिया गया। ये पहले शख्स थे जिन्होंने अपने अफसरों पर हमला किया था गाय और सुअर की चर्बी वाला कारतूस होने की वजह से। तो 8 अप्रैल की यह घटना थी, अठारह सौ सत्तावन की बैरकपुर छावनी की घटना थी। चंद दिन के बाद मेरठ में तैनात कुछ सिपाहियों ने नए कारतूस के साथ फौजी अभ्यास करने से इनकार कर दिया। सिपाहियों को लगता था कि उन कारतूसों पर गाय और सुअर की चर्बी का लेप चढ़ाया गया है और अठारह सौ पिचासी सिपाहियों को नौकरी से निकाल दिया गया। उन्हें अपने अफसर का हुक्म न मानने के आरोप में दस-दस साल की सजा सुनाई गई। 9 मई अठारह सौ सत्तावन की बात है ये। मेरठ में तैनात दूसरे भारतीय सिपाहियों की प्रतिक्रिया बहुत ज़बरदस्त रही और 10 मई को सिपाहियों ने मेरठ में जेल पर धावा बोलकर वहां बंद सिपाहियों को आज़ाद करा लिया। उन्होंने अंग्रेज सिपाहियों पर हमला करके उन्हें मार गिराया और उन्होंने बंदूकें और हथियार पर कब्जा कर लिया और अंग्रेज इमारतें और संपत्ति को आग लगाना शुरू कर दिया। यानी उन्होंने अंग्रेज अफसरों, अंग्रेज जो अफसर थे उन पर हमला करके उनको मार गिराया गया। उन्होंने बंदूकों और हथियार पर कब्जा ले लिया और अंग्रेजों की इमारतों संपत्तियों पर आग के हवाले कर दिया। उन्होंने फिरंगियों के खिलाफ युद्ध का ऐलान कर दिया। सिपाही पूरे देश में अंग्रेजों के शासन को खत्म करने पर आमादा थे, लेकिन सवाल यह था कि अंग्रेजों को जाने के बाद देश का शासन कौन चलाएगा। मतलब फिरंगियों को यहाँ से भगा देना, ये इस बात का सोल्यूशन नहीं था। यहाँ पे सवाल ये था कि भाई ये मान लो चले गए तो शासन कौन करेगा। ये मंगल पांडे के स्मृति में एक डाक टिकट जारी हुआ था, उनकी रियल पिक्चर ऐसी थी। सिपाहियों ने उसका अभी जवाब ढूंढ लिया। वे मुगल सम्राट बहादुर शाह जफर को देश का शासन सौंपना चाहते थे, यानी मुगल सम्राट को ही अपने देश का शासक बनाने पर सारे राजी हो गए। इसके बाद देखो, मेरठ के कुछ सिपाहियों की एक टोली 10 मई को रात को घोड़ों पर सवार होकर मुंह अंधेरे मुँह होकर मुँह अंधेरे ही मतलब सुबह के जल्दी अर्ली मॉर्निंग कह सकते हैं जिसे दिल्ली पहुँच गई। जैसे ही उनके आने की खबर फैली, दिल्ली में तैनात टुकड़ियों ने भी बगावत कर दी और यहाँ भी अंग्रेज़ अफसर मारे गए। देसी सिपाहियों ने हथियार, गोला बारूद को कब्जे में ले लिया और इमारतों को आग लगा दी। विजय सिपाही लाल किले की दीवारों के आसपास जमा हो गए। वे बादशाह से मिलना चाहते थे और बादशाह को अंग्रेज़ों की भारी तादाद से दो दो हाथ, अब देखो ये फिरंगी का मतलब हुआ विदेशी, फिरंगी यहाँ पे एक वर्ड है जिसका मतलब विदेशी होता है और ये वो बहादुर शाह ज़फ़र की रियल पिक्चर्स है, पिक्चर है जो उस समय मतलब बनाई गई थी किसी पेंटर द्वारा, रियल पिक्चर। करने को तैयार नहीं थे, मतलब दो दो हाथ करने को तैयार नहीं थे, लेकिन सिपाही भी अड़े रहे। आखिरकार वे जबरन महल में घुस गए। उन्होंने बहादुर शाह ज़फ़र को अपना नेता घोषित कर दिया। बहादुर शाह को अपना नेता उन्होंने उस समय घोषित कर दिया। बूढ़े बादशाह को सिपाहियों का यह मांग माननी पड़ी। उन्होंने देश भर में मुखियाओं और शासकों को चिट्ठी लिखकर अंग्रेजों से लड़ने के लिए भारतीय राज्यों का एक संघ बनाने का आह्वान किया। बहादुर शाह एकमात्र कदम से गहरे परिणाम सामने आए। बहादुर शाह के ये कदम जो थे इससे बहुत गहरे परिणाम सामने आए। बहादुर शाह का चित्र है, उस समय काफ़ी बूढ़े थे वो। अंग्रेज़ों से पहले देश में बहुत बड़े हिस्से पर मुगल साम्राज्य ही शासन करता था। ज़्यादातर छोटे शासक रजवाड़ी मुगल बादशाह के नाम पर इलाकों पर शासन चलाते थे। ब्रिटिश शासन के विस्तार से भयभीत ऐसे बहुत सारे शासकों को लगता था कि अगर मुगल बादशाह दोबारा शासन स्थापित कर लेते हैं तो उनका जो आधिपत्य है, अगर दोबारा से मुगल बादशाह का शासन हो गया तो फिर आधिपत्य दोबारा से अपने इलाकों पर शासन बेफिक्र होकर चलाने लगेंगे। अंग्रेज़ों को इन घटनाओं से उम्मीद, इन घटनाओं की उम्मीद नहीं थी। उन्हें लगता था कि कारतूसों के मुद्दे पर पैदा हुई उथल पुथल कुछ समय में शांत हो जाएगी, लेकिन जब बहादुर शाह ज़फ़र ने बगावत पर अपना समर्थन दे दिया तो स्थिति रातों रात बदल गई। अक्सर ऐसा होता था, होता है कि जब लोगों को कोई रास्ता दिखाई देने लगता है, लोगों को रास्ता दिखाई देने लग गया था आज़ादी का, तो उसका उत्साह और साहस बढ़ जाता है। इससे उन्हें आगे बढ़ने में हिम्मत मिलती है और उम्मीद उम्मीद और आत्मविश्वास भी मिलता है। इसके साथ ये नाना जो साहेब है उनकी पिक्चर है, फेमस पिक्चर है। बगावत फैलने लगी। बगावत जो है वो चारों तरफ पूरे जितने भी इलाके थे सब जगह फैल रही थी। जब दिल्ली से अंग्रेज़ों के पैर उखड़ गए तो लगभग एक हफ्ते तक कहीं कोई विद्रोह नहीं हुआ। जाहिर है खबर फैलने में कुछ समय तो लगना ही था, लेकिन फिर तो विद्रोहों का सिलसिला शुरू हो गया था। उसके बाद एक के बाद एक हर रेजि रेजिमेंट में सिपाहियों के विद्रोह, सिपाहियों ने विद्रोह कर दिया था। वे दिल्ली, कानपुर, लखनऊ जैसे मुख्य बिंदुओं पर दूसरी टुकड़ियों के साथ देने निकल पड़े। उनकी देखा देखी कस्बों एवं गाँवों में भी लोग बगावत के रास्ते पर चलने लगे थे। वे स्थानीय नेताओं, जमींदारों, मुखियाओं और पीछे से उनके पीछे संगठित हो गए। ये लोग अपनी सत्ता को स्थापित करने की ओर अंग्रेजों को लोहा लेने, अंग्रेजों से लोहा लेने के लिए तैयार थे। स्वर्गीय पेशवा बाजीराव के दत्तक पुत्र नाना साहेब कानपुर में ही रहते थे। आगे देखते हैं कानपुर की घटना को ही। दत्तक पुत्र जो थे नाना साहेब कानपुर के पास रहते थे। उन्होंने सेना इकट्ठी की और ब्रिटिश सैनिकों को शहर से खदेड़ दिया। उन्होंने खुद को पेशवा घोषित कर दिया, यानी वो अब पेशवा के जो थे वो सक्सेसर बन गए। उन्होंने ऐलान किया कि वह बादशाह बहादुर शाह जफर के तहत गवर्नर है। लखनऊ की गद्दी से हटा दिए गए नवाब वाजिद अली शाह के बेटे बिरजिस कद्र को नया नवाब घोषित कर दिया गया। बिरजिस कद्र जो थे वाजिद अली शाह के पुत्र थे।
ब्रिटिश कद्र को ने भी बहादुर शाह ज़फ़र को अपना बादशाह मान लिया था। तो इस प्रकार सारी घटनाएँ एक दूसरे से जुड़ने लग गई थी उस समय। उनकी माँ बेगम हजरत महल ने अंग्रेज़ों के खिलाफ विद्रोह को बढ़ावा देने के में बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया। झांसी में रानी लक्ष्मीबाई भी विद्रोही सिपाहियों के साथ जा मिली। तो देखो एक दूसरे से बेगम हजरत महल हो गई, यहाँ झांसी की रानी लक्ष्मीबाई हो गई। धीरे धीरे सारा एक माहौल तैयार हो गया था। उन्होंने नाना साहब के सेनापति तात्या टोपे के साथ मिलकर अंग्रेज़ों को भारी चुनौती दी। मध्य प्रदेश के मांडला क्षेत्र में राजगढ़ की रानी अवंतीबाई लोधी, जो चार हज़ार सैनिकों की फौज तैयार की, अंग्रेज़ों के खिलाफ उनका नेतृत्व किया, क्योंकि ब्रिटिश शासन ने उनके राज्य प्रशासन पर नियंत्रण कर लिया था। अब आगे देखते हैं। आगे है, विद्रोही टुकड़ियों के सामने अंग्रेज़ों की संख्या बहुत कम थी। बहुत सारे मोर्चों पर उनकी ज़बरदस्त हार भी हुई। लोगों को यकीन हो गया कि अब अंग्रेज़ों का शासन खत्म हो चुका है। अब लोगों को विद्रोह में कूद पड़ने का गहरा आत्मविश्वास मिल गया था। आम खास तौर पर अवध के इलाके में चौतरफा बगावत की स्थिति थी। छः अप्रैल, छः अगस्त सॉरी अट्ठारह सौ सत्तावन को लेफ्टिनेंट कर्नल टाइटलर ने अपने कमांडर इन चीफ को टेलीग्राफ भेजा, जिसमें उसने अंग्रेज़ों के भय को व्यक्त किया था। हमारे लोग विद्रोहियों की संख्या लगातार बढ़ती लड़ाई से थक गए हैं और एक एक गाँव हमारे खिलाफ है, जमींदार भी हमारे खिलाफ खड़े हो गए हैं। ये उनके उस समय के वर्ड्स थे। ये जो रानी लक्ष्मीबाई की पिक्चर आप साफ देख रहे हो, रानी लक्ष्मीबाई की एक जीवंत पिक्चर है। और इस दौरान बहुत सारे महत्वपूर्ण नेता सामने आए। उन्होंने उदाहरण के लिए फैज़ाबाद के मौलवी अहमदुल्ला शाह, मौलवी अहमदुल्ला शाह भी फैज़ाबाद से बहुत अच्छा आंदोलन चला रहे थे। भविष्यवाणी की कि अंग्रेज़ों का शासन जल्द ही खत्म हो जाएगा। वह समझ चुके थे कि जनता ये क्या चाहती थी। इसी आधार पर उन्होंने अपने समर्थकों को एक विशाल संख्या जुटा ली। अपने समर्थकों के साथ वे भी अंग्रेज़ों से लड़ने के लिए लखनऊ पहुंचे। दिल्ली में अंग्रेज़ों का सफाया करने के लिए बहुत सारे गाजी यानी धर्म योद्धा इकट्ठे हुए थे, हो गए थे। बरेली में सिपाही बख्त खां, बरेली के कौन थे? बख्त खां, लड़कों के एक विशाल टुकड़े के साथ दिल्ली की ओर कूच कर दिया। इस बगावत में एक मुख्य व्यक्ति साबित हुए। बिहार में पुराने जमींदार कुंवर सिंह भी विद्रोह में सिपाहियों के साथ दिया और महीनों तक अंग्रेजों से लड़ाई लड़ी। तमाम इलाकों के नेता और लड़ाके इस युद्ध में हिस्सा ले रहे थे। ये आपके सामने एक पिक्चर है वीर कुंवर सिंह की। वीर कुंवर सिंह की पिक्चर वो इस तरह के दिखते थे उस समय। और उसके बाद ये एक पिक्चर है जो ब्रिटिश टुकड़ियाँ विरोधियों पर हमला करती है। उन्होंने दिल्ली के लाल किले के सलीमगढ़ किले पर कब्जा किया हुआ है। ये कुछ पिक्चर्स है। ये एक और पिक्चर आपके सामने आ रही है कि ब्रिटिश कंपनी ने भी अपना पलटवार जारी किया था। अ, ऐसा नहीं है कि ब्रिटिश कंपनी के पास कोई सिपाहियों की कमी थी। विद्रोही सिपाही मेरठ से दिल्ली की तरफ कूच करते हुए, ये विद्रोही सिपाही है जो मेरठ से दिल्ली की तरफ कूच कर रहे हो। अब देखो कंपनी का पलटवार अभी बाकी है, लेकिन अपन ने मेनली इसको पूरा पढ़ लिया है, तो अपन नेक्स्ट वीडियो में कंपनी के पलटवार को डिस्कशन करेंगे। धन्यवाद।